गॉलेर आटो में सवार होकर रहा चलते युप्तियों से कुछी देर की भीतर लूट की दो संसनिकेज वादातों को अंजाम देने वाले बदमाशो सनी बाथम और दिनेश बाथम को पुलिस ने गरप्तार किया है गॉलेर में पहली गटनाश शिवपुरी की रहने वाली कृष्णा रावत के साथ हुई थी वह शुक्रवार को एक प्रतियोगी परिक्षा का पैपर देने के बाद टम टम में सवार होकर एलाइसी तिराहे के पास से गुजर रही थी तब ही आटो में सवार होकर आए दो बदमाशों ने उसका मुबाइल छीन लिया कृष्णा रावत इस छीना जप्टी में घायल भी हो गई थी इसी तरह इशी का निवजा नामक युवती से शिंदे की चावनी में इन आटो सवार युवकों ने होटल मेडवे के सामने लूट की वारदात को अंजाम दिया था और मुबाइल लूट कर फरार हो गए पुलिस ने दोनों ही लूटों का खुलासा करते हुए बदमाशों को गिरफ़तार कर लिया है और उनके आटो को भी जब्त कर लिया है कल गौलियर शहर में दो लूट की घटना हुए थी मोबाइल लूट की जो थाना पड़ा और थाना इंदरगंज छेतर में हुए थी इसमें एक आटो में बैठे वेक्ति ने दो ललकियां जो जा रही थी उनसे मोबाइल शीने थे इस पे पूरी टीम जो हमारे एडिशन इतने फूटेज वगरा देखे तो इनको आइडेंटिफाई किया गया और आज इनको फकड़ लिया है तोनों लूटेरों को पकड़ लिया है दोनों मोबाइल जब कर लिये हैं और यह बड़ा अच्छा काम पुरी टीम बर्क से इनों ने किया है बहुत जल्दी अंजाम द पूराना फिके लूट का नहीं है चोटी मुटी घटाओं का इन से बातचीत कर रहें कि शायद पहले भी ऐसी कुछ घटाएं कि और अभी और बातचीत करेंगे तो पतलेंगे अभी तो बता रहें कि बस उनको इस था कि अच्छा मोबाइल मिल जाए और पैसे मिल जाएंग गॉलियर से गुट्डू सविता की रिपोर्ट